हेलो व्यूअर्स, आज की हमारी recipe है यूपी स्टाइल मटर आलू का पराठा। ये एक ऐसा पराठा है जो यूपी में बहुत ज़्यादा खाया जाता है। तो चलिए फटाफट देख लेते हैं इस फेमस पराठे की recipe. तो आपको सबसे पहले चाहिए मटर आलू का पराठा बनाने के लिए पाँच छः आलू, उसी के साथ हम ले रहे हैं आधा किलो मटर और मसाले के लिए हम ले रहे हैं बीस से पच्चीस लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक का टुकड़ा और दो से तीन हरी मिर्च। और उसी के साथ हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं ढेर सारा देसी धनिया। तो चलिए यहाँ पे हम सबसे पहले प्रोसेस स्टार्ट करने वाले हैं आलू उबालने से। तो जितने भी हमारे आलू थे उन्हें मैंने धो के अच्छी तरीके से उबालने के लिए रख दिया है। जब तक ये आलू उबल रहे हैं हम यहाँ पे मटर को भी उबलने में रख देते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे हमने मटर भी उबलने में रख दिया है। अब मटर और आलू को उबलने के लिए हमने साइड में रखा है। तब तक हम क्या कर लेंगे, पराठे की आउटर लेयरिंग को बना लेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पे दो से तीन कप आटे का यूज़ किया, गेहूँ का आटा है, उसमें मैंने स्वाद अनुसार नमक यूज़ किया है, एक चम्मच अजवाइन और उसी के साथ हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं तीन से चार चम्मच, बड़े चार चम्मच हमने यहाँ पर रिफाइंड ऑयल का यूज़ कर लिया है। रिफाइंड ऑयल को यूज़ करने से क्या होगा कि जो आपका पराठे का आउटर लेयरिंग होगा वो बहुत ही क्रंची होगा और पराठे का स्वाद तभी आता है जब उसका फिलिंग सॉफ्ट हो और बाहर से जो पराठा है वो बहुत ज़्यादा क्रंची हो। आपको सेम इसी तरीके से इसे दोनों हाथों की मदद से मलना है। इसे हमारे यहाँ पे कहते हैं मोइन देना। आप इसे इसी तरीके से करिएगा और जब आप देखेंगे कि इस तरीके से आटे को उठाने से उसका लड्डू बन जाना चाहिए, तब तक आपको इसको मोइन देना है। ये देखिए हमारा यहाँ पे आटा भी बन गया है। आटा आपको नॉर्मल वैसे ही मलना है जैसे हम नॉर्मल आटे को मलते हैं। आलू भी हमारा उबल गया है, उसी के साथ मटर भी। तो चलिए हम यहाँ पे फिलिंग तैयार कर लेते हैं फटाफट। यहाँ पे सबसे पहले आपको आलू को मैश कर लेना है और यहाँ पे जार में हम लेंगे कुछ मटर जिसे मैंने उबाल के रख लिया था। फिर हमने ले लिया एक इंच अदरक का टुकड़ा, दो से तीन हरी मिर्च, तीखा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, और वो जो हमारी बीस पच्चीस लहसुन की कलियाँ। बस इतनी सी चीज़ों को आपको क्या करना है, दरदरा पीसना है। यहाँ पे आप एक बात का ध्यान रखिएगा कि आपको पानी बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है क्योंकि मटर का अपना एक मॉइस्चर होता है। अब इन सारी चीज़ों को जो भी आपने मिक्स प्रिपेयर किया है उसे आपको आलू में मिक्स कर देना है। आप इसे स्पैचुला की मदद से भी मिक्स कर सकते हैं या तो अपने हाथों से भी मिक्स कर सकते हैं, ये टोटली आप पे डिपेंड है। फिर यहाँ पे मैंने स्वाद अनुसार नमक का यूज़ किया है। फिर इसमें आपको ऐड कर देना है बहुत सारा देसी धनिया। ये देसी धनिया क्या है, ये बहुत ज़्यादा आपके फिलिंग का टेस्ट एनहांस कर देगा। बस इन सभी चीज़ों को हमने मिक्स कर लिया है। अब चलिए हम पराठा बनाना शुरू करते हैं। तो आप लोई जो है या आटा जो है आप अपने पराठे के साइज़ के हिसाब से ले लीजिए। यहाँ पे मैंने आटे को अच्छी तरीके से सूखे आटे के साथ मिक्स करके इसे हम प्रेस करते हुए एक अंगूठे से नीचे की तरफ प्रेस करेंगे, एक अंगूठे से हम साइड्स को प्रेस करते हुए इसका एक कटोरी बना लेंगे। यहाँ पे आपको फीलिंग बहुत अच्छी तरीके से भरना है, चिंता मत करिए, बिल्कुल भी आपका पराठा जो है वो फटेगा नहीं। इस तरीके से आपको फिलिंग को नीचे की तरफ प्रेस करते हुए और जो उसकी साइड्स लेयर हैं उनको ऊपर की तरफ उठाते हुए आपको अच्छी तरीके से इस पूरे आटे का जो ऊपर का मुंह है उसे बंद कर देना है और इस तरीके से कुछ आपको मोदक की तरह इसको शेप देना है और इस तरीके से प्रेस कर दीजिए। अब जो हमारा सीक्रेट है इस पूरे recipe में वो ये है कि आपका अगर आटा फट जाता है या आपका पराठा फट जाता है तो आपको पहले हाथों से ही उसे टैप टैप करके थोड़ा सा उसे बड़ा कर लेना है और फिर जहाँ से आपने उसका चेहरा बंद, मतलब जो मुंह बंद किया था उस तरफ से आपको नहीं बेलना है, आपको उल्टे साइड से बेलना है, जैसे कि मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ। बस इसी तरीके से इसे हल्के हाथों से प्रेस करते हुए आप, अ, इसे, अ, बेलते जाइए। चिंता मत करिए, जो आपको आलू मटर दिख रहा है वो बिल्कुल भी बाहर नहीं निकलेगा। बस इस तरीके से आपको शेप देते हुए इसे बेल लेना है। अब जब आप सेकने जाएंगे तो एक बात का ध्यान रखिए कि जहाँ से आपने बेला है वहाँ से नहीं सेकना है, नीचे की तरफ से आपको उसको सेकना है। ये मैंने पराठे को तवे पे रख दिया है। जब भी आप तवे पे रखें तो याद रखिए कि आपका जो प्रीहीट होना चाहिए आपका तवा। अब ये एक ट्रिक मैंने मेरी सिस्टर से सीखा है कि जब भी आप पराठा बनाएं आप उसकी एजेस पे है ना घी लगाइए, इससे क्या होता है पराठे का कलर बहुत अच्छा आता है। ये देखिए मैंने पलट के फिर से एजेस पे घी लगा लिया और जो बाकी का बचा हुआ पोर्शन जहाँ पे घी नहीं गया है वहाँ पे हम चम्मच की मदद से फिर से घी लगा लेंगे। बस इसी तरीके से पलटते हुए आप पराठों को बनाइए। आप ध्यान दे रहे होंगे कि जो भी हमने फिलिंग इतनी सारी भरी थी वो बिल्कुल भी बाहर नहीं निकला है। बस इसी तरीके से आप स्पैचुला की मदद से प्रेस करते हुए अपने पराठों को बनाइए और देखिए कितना क्रंची और कितना टेस्टी पराठा बनके हमारा रेडी हुआ है। आप भी इस पराठे को अपने घर पे ट्राई करिए और हमें ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये recipe कैसी लगी। तब तक के लिए खाते पीते रहिए, स्वस्थ रहिए। मिलते हैं अगले recipe में।